दोस्तों स्टार्ट करेंगे आज के करंट अफेयर। तो फर्स्ट आर्टिकल आता है हमारे पास में माउंटेन मकालू के बारे में। तो न्यूज़ आई है इसके बारे में कि जो 18 मेंबर हमारी इंडियन आर्मी की टीम गई थी, माउंटेनियर की टीम गई थी इस माउंटेन के ऊपर, उनके द्वारा सक्सेसफुल स्केल कर लिया गया इस माउंटेन को। तो इसके बारे में हमने न्यूज़ देखी थी। यति के बारे में हमने न्यूज़ देखी थी, एक ऑर्गेनिज्म था, एप लाइक ऑर्गेनिज्म था, वाइट वाइट कलर का, तो वो वाली न्यूज़ थी। इनके द्वारा उसका फुट ढूंढा गया था। तो अब इनके द्वारा पूरा कंप्लीट कर लिया गया। अब इसके अंदर में आपको याद करने की आवश्यकता सिर्फ माउंटेन के बारे में कि माउंटेन कहाँ पे स्थित है। तो ये नेपाल के अंदर है, फोर्थ टॉलेस्ट माउंटेन है ये। और यहाँ पे आप लोकेशन देख सकते हो। और इसके साथ में माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट से 19 किलोमीटर ईस्ट की तरफ है ये। तो ये बात बस याद रखनी है आपने कि माउंट मकालू नेपाल के अंदर है और फोर्थ लार्जेस्ट सबसे बड़ी पीक है, 19 किलोमीटर। अगर हम साउथ ईस्ट डायरेक्शन में जाएंगे तो वो माउंट एवरेस्ट से हमारा माउंट मकालू आएगा। और इसके बेस के नीचे है एक वैली जिसका नाम है बरुण वैली। तो इसका नाम भी याद कर लेना, काफ़ी पॉपुलर है ये, इस टाइप की देखने को मिलेगी, काफ़ी ब्यूटीफुल। उसके बाद आते हैं हमारे पास में माउंट टेंचिन कंग। माउंट टेंचिन कंग माउंटेन, इसके बारे में न्यूज़ है कि हमारे एनसीसी गर्ल्स का कैडर जो है वो भी माउंटेनियर एक्सपेडिशन के लिए गया इस माउंटेन के ऊपर। तो आपको जस्ट याद करना है कौन सी लोकेशन के ऊपर है। तो सिक्किम के अंदर है ये, अभी रिसेंट के अंदर में ये स्टार्ट हुआ, तो सिक्किम के अंदर है, बस इतना याद रखना। नेक्स्ट आता है हमारे पास में वयोश्रेष्ठ सम्मान। तो श्रेष्ठ जो वयो लोग हैं, बड़े जो लोग होते हैं, सीनियर सिटीज़न, उनको सम्मान देने के लिए एक अवार्ड टाइप है ये। तो इसके बारे में क्या याद रखना, ये चीज़ याद रखनी पड़ेगी। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि वयोश्रेष्ठ सम्मान किस चीज़ से रिलेटेड है, women, SC, ST, senior citizen, तो आपको बताना चाहिए सीनियर सिटीज़न। दूसरी बात, इसको कौन देता है, तो जो मोस्टली हमारी वल्नरेबल सेक्शन है, SC, ST वगैरह, वो हमारे आते हैं सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट के, ministry of social justice and empowerment के अंदर। तो अब न्यूज़ के अंदर आया क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट के द्वारा नॉमिनेशन इनवाइट किए गए। उनके द्वारा बोला गया वेरियस एनजीओ वगैरह को कि आप नॉमिनेट करो कौन से पर्सन किनके द्वारा हमारे जो सीनियर सिटीज़न है उनके लिए अच्छा काम किया गया। तो नॉमिनेशन मंगवाए गए, इसीलिए न्यूज़ के अंदर आया वयोश्रेष्ठ सम्मान सीनियर सिटीज़न के लिए। और इसके अंदर में 13 कैटेगरीज होती हैं जो कि याद करने की आवश्यकता नहीं है, उनके अंदर से आपको इनाम दिया जाएगा उनके अंदर जिन्होंने अच्छा काम किया। तो इसमें कोई भी एमिनेट सीनियर सिटीज़न, अगर कोई सीनियर सिटीज़न या किसी इंस्टीट्यूशन ने हमारे जो सीनियर सिटीज़न है उनके लिए अच्छा काम किया, एल्डरली के लिए अच्छा काम किया, तो इस अवार्ड उनको दिया जाता है। 2005 में फर्स्ट टाइम स्टार्ट किया गया था और 2013 के अंदर इसको एलिवेट करके नेशनल अवार्ड का स्टेटस दे दिया गया। इसको दिया जाता है जनरली 1 अक्टूबर प्रेसिडेंट के द्वारा, जब इंटरनेशनल ओल्डर पर्सन का डे होता है। तो आपको ये चीज़ें याद करने की आवश्यकता नहीं कब दिया जाता है, बाकी चीज़ें आपको याद करनी पड़ेंगी। सोशल जस्टिस सीनियर सिटीज़न के लिए किसको दिया जाता है और 2013 के अंदर नेशनल अवार्ड इसको बना दिया गया। फिर नेक्स्ट आता है एग्जिट को पोल के बारे में न्यूज़ चल रही है कि जो हमारे काफ़ी सारे एग्जिट पोल हैं उनके अंदर में एनडीए को बताया गया कि वो फिर से रिटर्न कर सकते हैं पावर में। तो आपको एग्जिट को पोल के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए।
एग्जिट पोल एक तरीके का सर्वे है जो किया जाता है जब आप वोटिंग से वोट दे के बाहर आओगे, उस टाइम पर्सन जो बाहर आएंगे उनका व्यू पूछा जाता है। जो हमारी सर्वे करने वाली एजेंसीज होती हैं उनके द्वारा पूरे जो भी हमारे डिफरेंट फेज़ के अंदर इलेक्शन होते हैं अलग अलग स्टेट के अंदर में, वहाँ पे उनके द्वारा पूछा जाता है उनको। उसके अलावा वो उससे बाहर भी अपने तरीके से, सबका अपना अपना तरीका होता है, वो रैंडम तरीके से सैम्पलिंग के द्वारा लोगों से पूछेंगे कि उनके द्वारा किसको वोट दिया गया या उनको क्या लग रहा है, उनके जो एरिया है उसके अंदर में कौन जीतने वाला है, उस हिसाब से वो सर्वे करते हैं और उसके अनुसार वो फिर एग्जिट पोल करते हैं। तो इनको एग्जिट बोला जा रहा है because जब आप वोट दे के वापस आते हो तो उसके बाद में ये किए जाते हैं। जर्नली जो इससे पहले किए जाएंगे उनको ओपिनियन पोल बोलेंगे, उसमें सिर्फ ओपिनियन पूछेंगे। अब आपने वोट दे दिया है उसके बाद पूछा जाता है। तो इसके अंदर बोला गया कि एनडीए फिर से सत्ता में आ सकती है। इसके अलावा एग्जिट पोल जो होते हैं वो इलेक्शन को काफ़ी इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। तो इसके बारे में हमारा जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है, जो मैंने आपको बताया था कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आप हर चीज़ मेंशन नहीं कर सकते, इसके अंदर में मेंशन है कैसे इलेक्शन वगैरह होंगे पार्लियामेंट के, स्टेट के, डिस्क्वालिफिकेशन। तो उसके अंदर में सेक्शन 126A के अंतर्गत में एग्जिट पोल के बारे में भी बोला गया है, because exit poll influence कर सकते हैं इलेक्शन को। कैसे? जैसे मान लो फेजेस के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं, तीन फेज़ के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं, 1 2 3। अगर वन फेज़ के अंदर इलेक्शन के अंदर एग्जिट पोल होते हैं और वो पर्टिकुलर पार्टी को बात करेंगे कि वो जीतने वाली है, तो वो इन्फ्लुएंस करेगा नेक्स्ट फेज़ के इलेक्शन को भी, because mostly ऐसी प्रोबेबिलिटी होती है कुछ लोगों की कि जिस डायरेक्शन के अंदर हवा बह रही होती है, जो जीतने वाली पार्टी होती है उसको वो वोट दे देते हैं। तो वैसी कंडीशन के अंदर में एग्जिट पोल के ऊपर भी कुछ ना कुछ बोला गया है हमारे जो रोपा है 1951 का, उसके अंदर। इसके अंदर बोला गया कोई भी पर्सन कोई भी इस तरीके का पोल कंडक्ट या उसको पब्लिसाइज नहीं करेगा, ना ही इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से या ना ही किसी और मैनर से, तब तक ऐसे पीरियड जो कि इलेक्शन कमीशन के द्वारा स्पेसिफाई किया होगा। जब तक इलेक्शन कमीशन ने स्पेसिफाई किया तब तक आप एग्जिट पोल के रिजल्ट नहीं निकाल सकते। तो एग्जिट पोल इलेक्शन कमीशन के द्वारा क्या बोला गया है, इलेक्शन कमीशन के द्वारा बोला गया है जब तक पूरे फेज़ के इलेक्शन खत्म ना हो जाएं, जैसे अभी खत्म हुए, पूरे फेज़ के इलेक्शन ना खत्म हो जाएं तब तक कोई भी एग्जिट पोल का रिजल्ट आप नहीं निकाल सकते, क्योंकि वो नेक्स्ट फेज़ को इन्फ्लुएंस कर सकता है। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, ये पूछा जा सकता है प्रीलिम के अंदर। और हिस्ट्री की बात करेंगे, फर्स्ट एग्जिट पोल कंडक्ट किया गया था हमारा सेकंड जो लोकसभा इलेक्शन हुआ था 1957 के अंदर में। तो 1952 में फर्स्ट इलेक्शन हुआ था और 1957 के अंदर सेकंड इलेक्शन के अंदर एग्जिट पोल का ओपिनियन इसके अंदर में लिया गया था। नेक्स्ट आता है हमारे पास WTO का अपेलेट बॉडी। WTO की अपेलेट बॉडी, हमें पता है WTO क्या है। WTO एक ऐसी बॉडी है जो कि ट्रेड को इंक्रीज़ करने के काम करती है डिफरेंट कंट्रीज़ के बीच में, वर्ल्ड के अंदर में डेवलपिंग और डेवलप्ड कंट्री के बीच में बैलेंस मेंटेन करने का काम करती है और कोशिश करती है कि ट्रेड के अंदर में कोई बैरियर ना आए। अगर ट्रेड के अंदर कोई बैरियर होता है, कोई कंट्री दूसरे के ऊपर टैरिफ लगाती है, टैक्स लगाती है, वैसी कंडीशन के अंदर जो कंट्री है वो जा सकती है WTO के अंदर। और WTO काफ़ी अच्छी बॉडी मानी जा सकती है क्योंकि ये डिस्प्यूट को सॉल्व करने में काफ़ी हद तक कामयाब रही अभी तक के हिसाब से। लेकिन अब रिसेंट के अंदर न्यूज़ क्यों आई, WTO का अपेलेट बॉडी, WTO के अंदर में अपेलेट बॉडी भी है जहाँ पे आप डिसीजन, आप अगर केस करोगे उसकी सुनवाई की जाएगी वहाँ पे और उनका डिसीजन बाइंडिंग होगा। उनके बारे में न्यूज़ इसीलिए आई क्योंकि दिल्ली के अंदर में 20 डेवलपिंग कंट्री मिली, दिल्ली के अंदर में इंडिया की अध्यक्षता में 20 डेवलपिंग कंट्री मिली और उनके द्वारा बोला गया कि WTO की जो डिस्प्यूट रिजोल्यूशन सिस्टम है उसको कोलैप्स होने से बचाने के लिए हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। अब इनके द्वारा ऐसा क्यों बोला गया कि उसको कोलैप्स होने से बचाने के लिए कुछ करना पड़ेगा? पहले थोड़ा सा WTO की मैकेनिज्म को अगर समझें, ये हमारे पास मान लो WTO, अगर आपको इंडिया और जापान के बीच में कोई कन्फ्लिक्ट है तो किस तरीके से कन्फ्लिक्ट जाएगा। जैसे मान लो इंडिया को जापान की कंप्लेंट करनी है, इंडिया कंप्लेंट करेगा, वहाँ पे चलेगी फर्स्ट प्रोसेस। फर्स्ट प्रोसेस के अंदर क्या होगा, कंसल्टेशन, या जो स्टाफ होगा WTO का वो इन्वेस्टिगेट करेगा कि क्या इनके द्वारा जो चीज़ें बोली गई वो सत्य हैं। अगर वैसा होता है तो वो क्या करेंगे, इन दोनों के बीच में मेडिएट करने की कोशिश करेंगे कि आप सुलझा लो, WTO में क्यों इस तरीके से जाएंगे, उससे पहले ही आप सुलझा लो इसको, वो ट्राई करेंगे। अगर नहीं होता तो उसके बाद में एक पैनल का गठन होगा, एक पैनल का गठन होगा, पैनल अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगा या वो पूरे तथ्यों को जांचेगा, उसके बाद में पैनल कुछ बताएगा। अगर उसको मान लिया जाता है कि ठीक है, दोनों के द्वारा मान लिया जाता है, वो मेडिएट कर लेते हैं आपस में, सुलझा लेते हैं उसको, तो अच्छी बात है। अदरवाइज थर्ड स्टेप के अंदर अपीलेट बॉडी, जो हम अभी अपीलेट बॉडी देख रहे हैं वो थर्ड स्टेप के अंदर आएगी। थर्ड स्टेप के अंदर में अगर नहीं माना जाता पैनल का डिसीजन भी, तो फिर आएगी अपीलेट बॉडी। इन दोनों के डिसीजन, ये तो आपको मेडिएशन टाइप कर रहे थे, इसके अंदर में कोई बाइंडिंग डिसीजन नहीं था। थर्ड फेज़ के अंदर जब आप डिसीजन दोगे तो ये बाइंडिंग होगा। अगर इसको नहीं मानते तो फिर आपको एक्शन लिया जा सकता है आपके खिलाफ में, जैसे आपके खिलाफ सेंक्शन लगा दिए गए या आपको बोला गया, जैसे इंडिया के द्वारा अगर जापान ने इंडिया के ऊपर टैरिफ लगाए तो WTO बोल सकता है इंडिया को कि आप भी इनके खिलाफ टैरिफ लगा दो, तो इस टाइप की चीज़ें हो सकती हैं। तो थर्ड फेज़ के अंदर आती है अपीलेट बॉडी। अब अपीलेट बॉडी को कोलैप्स होने से बचाने के लिए हमारी ये डिफरेंट बॉडी जो थी इनकी मीटिंग हुई दिल्ली में। लेकिन मीटिंग क्यों हुई? मीटिंग इसीलिए हुई क्योंकि WTO का जो अपीलेट बॉडी है उसमें 7 की रिक्वायरमेंट है, 7 जजेस की रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन अभी प्रेजेंट में सिर्फ 3 हैं। उनकी अपॉइंटमेंट के ऊपर यूनाइटेड स्टेट के द्वारा रोक लगाई रखी हुई है, तो उनके द्वारा अपॉइंटमेंट नहीं की जा रही है उनकी। और उसके कारण यूनाइटेड स्टेट के द्वारा क्यों नहीं की जा रही, because उनके द्वारा बोला जा रहा है ये बायस्ड है, जो हमारे जो इश्यूज़ हैं उनके प्रति बायस्ड है, और इसीलिए ट्रंप के द्वारा, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा 25% टैरिफ लगा दिया गया है चाइना के गुड्स पे। और उसके लिए वैसे जर्नल प्रोसीजर होना चाहिए था कि WTO के अंदर वो जाते, लेकिन उन्होंने WTO को बाईपास किया हुआ है। तो वैसी कंडीशन के अंदर ट्रंप के कारण रोक लगी हुई है इनकी अपॉइंटमेंट के ऊपर, और उसी कारण अब ये साथ में मिल रहे हैं, because अगर वहाँ पे मेंबर नहीं इंक्रीज होते तो वैसी कंडीशन के अंदर WTO का पूरा जो डिस्प्यूट रिजोल्यूशन मैकेनिज्म है, जो थर्ड स्टेज वाला, वो पूरा कोलैप्स हो जाएगा। तो अगर इसकी बात करेंगे, WTO की अपीलेट बॉडी एक स्टैंडिंग कमेटी है जिसमें 7 मेंबर होंगे जो कि प्रिसाइड करेंगे, जजमेंट देंगे, ट्रेड रिलेटेड कोई डिस्प्यूट होगा उसके प्रति जजमेंट देंगे। 1995 के अंदर ये बनी थी और ये काम करेगी अपीलेट बॉडी। अगर जो पैनल मैंने बताया आपको सेकंड स्टेज में जो पैनल बनेगा, अगर उसकी रिपोर्ट को नहीं माना जाता तो ये फिर वो पैनल रिपोर्ट सबमिट करेगा इस बॉडी को, अपीलेट बॉडी को, और ये फिर आगे उसमें डायरेक्शन देंगी। और इनका जो डिसीजन होगा वो फाइनल होगा और बाइंडिंग होगा। अगर आप नहीं मानते तो आपके ऊपर सैंक्शन लगाए जा सकते हैं या अदर कोई एक्शन लिया जा सकता है। तो ये बाइंडिंग होगा। और इन्होंने अभी तक 152 रिपोर्ट्स सबमिट की हुई है, उतने इशू पे डील किया हुआ है। जैसा मैंने बताया फर्स्ट स्टेज के अंदर में भी काफ़ी सारी हमारी प्रॉब्लम जो है वो फर्स्ट स्टेज के अंदर ही सॉल्व हो जाती हैं, सेकंड में और थर्ड लेवल पे के ऊपर ये वाला चलता है प्रोग्राम।
नेक्स्ट न्यूज़ आती है श्याम सरन नेगी। तो श्याम सरन नेगी 101 वर्षीय किन्नौर डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश के अंदर रहने वाले हैं और ये फर्स्ट इंडियन हैं जिनके द्वारा वोट डाला गया था इंडिया में। तो यूपीएससी में इस टाइप का क्वेश्चन आने के कोई चांसेस नहीं है, बट फिर भी इंटरेस्टिंग चीज़ है और अगर आपको कोई और एग्जाम दे रहे हो उसके अंदर काम आ जाएगा आपको। तो ये हिमाचल प्रदेश किन्नौर डिस्ट्रिक्ट से ताल्लुक़ रखते हैं। इनके द्वारा लोकसभा जो फर्स्ट लोकसभा में फर्स्ट चुनाव वोट इनके द्वारा डाला गया था, बेसिकली इंडिया के अंदर फर्स्ट वोट डाला गया था इनके द्वारा। तो ये जो है रिटायर्ड स्कूल टीचर हैं और 1951 के अंदर में फर्स्ट वोट डाला था इन्होंने जनरल इलेक्शन में। इलेक्शन जो थे वो 1952 के अंदर होने थे, लेकिन हिमाचल प्रदेश के अंदर में बर्फबारी के कारण इनके द्वारा सोचा गया कि उनको प्रीपोन कर दिया जाए। तो फैब के अंदर होने थे लेकिन प्रीपोन किया गया 5 मंथ, और 5 मंथ प्रीपोन करने के कारण 1951 में फर्स्ट जनरल इलेक्शन हिमाचल में पहले हो जाते हैं और ये फर्स्ट पर्सन थे जिनके द्वारा वोट डाला गया उस टाइम। तो अब ये 101 वर्षीय हैं और हर साल हर बार ये वोट डालने के लिए जाते हैं। तो किसी और एग्जाम में काम आ जाएगा, यूपीएससी के अंदर इस टाइप के क्वेश्चन नहीं आते। फिर आया हमारे पास कोयना डैम के बारे में न्यूज़ है। महाराष्ट्र के अंदर में पावर की शॉर्टेज देखी जा सकती है क्योंकि पानी की कमी देखी गई इस वाले डैम के अंदर, कोयना डैम के अंदर। तो आपको क्या पता होना चाहिए, Koyna dam location, Koyna dam है हमारा महाराष्ट्र के अंदर में और कोयना डैम कोयना रिवर के ऊपर स्थित है। कोयना रिवर जो है वो जो कृष्णा रिवर है, कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरी है कोयना रिवर। और जो ये कोयना डैम बनेगा उसके बाद जो पीछे लेक बनेगी उसको बोलेंगे शिवसागर लेक। तो शिवसागर लेक एक आर्टिफिशियल लेक है जो कि कोयना रिवर के ऊपर डैम बनाने के कारण बनी हुई है। और कोयना रिवर और कृष्णा रिवर एक ही प्लेस से ओरिजिनेट होती हैं, महाबलेश्वर से। और उसके बाद में फिर ये डाइवर्स कर जाएंगी अलग डायरेक्शन में और बाद में फिर कोयना रिवर कृष्णा में फिर से जुड़ जाएगी। तो महाबलेश्वर, कोयना रिवर, शिवसागर, ये पता होना चाहिए आपको, महाराष्ट्र के अंदर है। फिर नेक्स्ट न्यूज़ आती है हमारे पास में artificial intelligence in MCA 21। MCA 21 के अंदर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ किया जाएगा। तो गवर्नमेंट के द्वारा प्लान बनाया जा रहा है कि हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम इंट्रोड्यूस करेंगे MCA 21 portal के अंदर में, जिससे प्रोसेस और ज़्यादा ईजियर हो जाएगी और ऑटो पायलट के ऊपर ये पूरा 24/7 काम कर पाएगा ये वाला पोर्टल। तो इसके बारे में अगर बात करेंगे ब्रॉड लेवल के ऊपर, हमें पता है हमने डिजिटल इंडिया प्रोग्राम लॉन्च करके रखा हुआ है। डिजिटल इंडिया के अंतर्गत में उससे पहले हमारा नेशनल ई गवर्नेंस प्लान था जो कि हमने 2006 में लॉन्च किया था। उसके बाद में इसी प्लान को हमने नेशनल ई गवर्नेंस प्लान 2.0 बना के डिजिटल इंडिया के अंदर डाल दिया। अब डिजिटल इंडिया के अंतर्गत national e governance plan, national e governance के अंतर्गत हमने काफ़ी सारे इनिशिएटिव चला के रखे हुए हैं। जैसे हमारे पास में डिजिटल इंडिया के अंतर्गत मिशन मोड प्रोजेक्ट जो हमने 2-3 दिन पहले देखे थे, जिसके अंदर में ई विधान, केरला की विधानसभा को डिजिटाइज करने की बात थी। हिमाचल प्रदेश फर्स्ट स्टेट थी जिसके द्वारा डिजिटाइज किया गया। वैसे ही बैंकिंग के अंदर में जो भीम इनिशिएटिव आ रहा है और सारे इनिशिएटिव आ रहे हैं वो इसी के अंतर्गत आ रहे हैं, मिशन मोड प्रोजेक्ट के अंतर्गत। तो नेशनल ई गवर्नेंस प्लान के अंतर्गत मिशन मोड प्रोजेक्ट, और वो उन मिशन मोड प्रोजेक्ट के अंदर एक प्रोजेक्ट है हमारा MCA 21।
तो MCA 21 e governance का इनिशिएटिव है और ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर के द्वारा चलाया जा रहा है। तो मिनिस्ट्री MCA का मतलब मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर। अब इनके लिए तो बेसिकली डील करेगा कंपनी वगैरह से, कंपनी के कुछ काम होंगे उनसे डील करेगा ये, तो उसी के लिए मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर आपको याद रखना है। फिर ये फर्स्ट मिशन मोड प्रोजेक्ट था, mission mode project digital India के अंतर्गत आ रहे हैं, जो कि लॉन्च किया गया था नेशनल ई गवर्नेंस प्लान के अंतर्गत। नेशनल ई गवर्नेंस प्लान आ रहा है डिजिटल इंडिया के अंतर्गत, डिजिटल इंडिया आ रहा है ministry of electronics and IT के अंदर। उसके अंदर में काफ़ी मिशन मोड प्रोजेक्ट है, उन्हीं में से एक है MCA 21। MCA 21 का काम क्या करेगा? MCA 21 जैसे हमारा 2013 का जो कंपनी एक्ट है उसके अंतर्गत में कुछ अगर आपको काम करवाना है, ऑनलाइन प्रोसेसेस करवानी है, तो ये बेसिकली कंपनी से रिलेटेड डील करेगा। जैसे ये क्या क्या काम कर सकता है, अगर आपने कोई नई कंपनी रजिस्टर करवानी है तो आप इस पोर्टल के ऊपर जा सकते हो। हमारी डिफरेंट रेगुलेटर, कॉरपोरेट्स और इन्वेस्टर यहाँ पे रजिस्टर्ड होंगे, उनको इन्फॉर्मेशन वगैरह प्रोवाइड करवाई जा सकती है। कोई आपने फ़ी वगैरह पेमेंट करनी है उसकी एक्ट के अंतर्गत में, वो आप कर सकते हो। किसी और कंपनी की अगर आपने डिटेल प्राप्त करनी है वो आपके द्वारा की जा सकती है। फिर एक डिजिटल सिग्नेचर होता है, डिजिटल सिग्नेचर जो कि अगर आपने ऑनलाइन तरीके से अपनी फ़ाइल वगैरह एक प्लेस से दूसरे प्लेस भेजनी है तो उसके ऊपर ऑथेंटिकेट सिग्नेचर आपकी कंपनी का या आपका, जिससे पता चलेगा कि आपके द्वारा उसको साइन किया गया है। जैसे फिजिकल में तो पता लग जाता है, लेकिन डिजिटल वे के अंदर में, डिजिटल वर्ल्ड के अंदर में डिजिटल सिग्नेचर यूज़ करते हैं, तो उसके लिए परमिशन लेनी है वो भी आप इस पोर्टल के थ्रू ले सकते हो। तो जैसे आपको एक वन स्टॉप सॉल्यूशन दे के रखा हुआ है, एक पोर्टल बना के रखा है, वहाँ पे जाओगे, लॉगिन करोगे और ये सारे काम आप करवा सकते हो। तो ये इंडिया का डिजिटल इंडिया मिशन के अंतर्गत में आपको पता होना चाहिए इसके बारे में। जर्नल क्वेश्चन तो ऐसे ही आएगा, MCA 21 किस चीज़ से रिलेटेड है, तो पूछ सकते हैं कॉर्पोरेशन से रिलेटेड है आपसे, कंपनी से रिलेटेड है, बैंकिंग से रिलेटेड है, तो वो सब चीज़ें आपको बतानी है। तो यहाँ पे हमारे आज के करंट अफेयर खत्म होते हैं, नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलेंगे। Thank you.